HELLO STUDENTS, next देखते हैं एग्जाम्पल नंबर 6 क्या कह रहा है। In a GP the third term is 2 4। Okay, तो गिवन कंडीशन से स्टार्ट करेंगे भाई अपन। थर्ड टर्म यानी ए थ्री की वैल्यू, ए थ्री का मतलब होता है A R square, A R N minus one यानी थ्री माइनस वन यानी टू हो जाएगा। ये कितना है 24 दे दिया आपको, फर्स्ट इक्वेशन हो गई। सेकंड देखो, and sixth term A six A R five one ninety two. Okay, ten term निकालना है, this is your second equation. अब मैं क्या करता हूँ, डिवाइड कर देता हूँ, एक काम करता हूँ, डिवाइड इक्वेशन 2 बाय 1, तो A R five equals to one ninety two divide करो ए आर स्क्वायर डिवाइड करो 24, ठीक है। ए से ये चला गया, एक आर स्क्वायर से ये चला गया, तो कितने बचा इसमें, आर क्यूब बचा ही है ना, आर क्यूब। इसको सॉल्व करेंगे, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, नाइन सिक्स थ्री टू, ठीक है, कितना हो जाएगा ये 48 आ गया ये, एक सेकेंड, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन हुआ, थ्री टू, ठीक है, एट हो गया ये। अब देखो आर में क्या होगा, क्यूब रूट लगेगा यहाँ पे, 8 का क्यूब रूट कितना होगा आपके पास, ओनली 2 होगा। बताओ समझ में आया क्या? बिल्कुल sir, this is complete, R equals to 2 हो गया आपके पास। निकालना क्या था आपको वैल्यू, वो देखो, टेंथ टर्म ए टेन होता है ए आर नाइन, ठीक है। ए की वैल्यू भी फाइंड नहीं करी है अपन ने, अरे यार ए की वैल्यू फाइंड करो, चलो R equals to 2 put in equation 1 में पुट कर दो, ए एज इट इज है, आर की जगह 2 स्क्वायर इक्वल्स टू 24, टू टू जा फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, ए का वैल्यू 6 आ गया। अब फाइंड करो ना, अब है ए टेन, ए टेन का मतलब होता है ए आर नाइन, ए का वैल्यू कितना है 6, आर की वैल्यू कितनी है 2, की वैल्यू 9। ओके, कितना हो जाएगा ये, 2 की वैल्यू 9 है ना ये, तो ये हो जाएगा आपके पास भाई 512 होगा बाय द वे, है ना। एक सेकंड मैं चेक कर लेता हूँ, 7 टाइम होता है 1 2 8, 256, 400, 250, सही है। 6 से करो, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, वन टू सिक्स वन ज़ा सिक्स सेवन, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, ए टेन का आंसर आ गया 3072। This is complete example six.